ये जो लेसन नंबर आपका एट है लास्ट, उसमें एक कॉन्सेप्ट है गठबंधन का युग, तो डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात तो गठबंधन कहते किसको हैं? तो गठबंधन तब होता है जब चुनाव में किसी भी एक राजनीतिक पार्टी को, चुनाव में जब किसी भी एक राजनीतिक पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो उसे हम गठबंधन की सरकार कहते हैं। जब किसी पार्टी को क्या नहीं मिलता, बहुमत नहीं मिलता, तो बहुमत नहीं मिलने की वजह से कई राजनीतिक पार्टियाँ क्या करती हैं, आपस में गठजोड़ करती है और बहुमत जुटाती है। एक उदाहरण दूँगा मैं आप लोगों को, जैसे एक दिल्ली का एग्जाम्पल लेते हैं। दिल्ली में सत्तर विधानसभा की सीटें हैं और अगर किसी को बहुमत चाहिए तो उसे छत्तीस, आधी से एक ज़्यादा छत्तीस सीटें चाहिए होगी। आधी कितनी होगी, पैंतीस, पैंतीस से एक ज़्यादा छत्तीस। जिसको भी ये आंकड़ा मिलेगा वो अपनी सरकार बना लेगा, यानी उसको बहुमत मिल जाएगा। लेकिन कई बार क्या होता है, हम देखते हैं जब चुनाव होता है तो उसमें किसी भी विशेष पार्टी को बहुमत नहीं मिलता। किसी को बीस सीटें मिली, किसी को पच्चीस मिली, किसी को तीस मिली, है ना, ये हो गया। चलो हम ये देखते हैं कि ये बीस मिली इसको, ठीक है, इसको भी बीस, इसको भी बीस और इसको तीस। किसी को भी सरकार बनाना हो, जैसे एक कांग्रेस पार्टी हो गई, ठीक है, एक बीजेपी हो गई और एक हो गई आप सभी की आम आदमी पार्टी, क्योंकि दिल्ली में तो आम आदमी पार्टी का ही आपको पता है ज़्यादा वर्चस्व है। तो छत्तीस सीटें तो किसी को भी नहीं मिली, तीस मिली है, बीस मिली है और फिर इधर भी बीस मिली है। तो आपने एक बात कहा कि भी छत्तीस का आंकड़ा पूरा नहीं हुआ, तो आम आदमी पार्टी सबसे पहले राज्यपाल क्या करता है, जो भी बड़ी पार्टी जिसको सबसे ज़्यादा सीटें मिली होंगी उसे सरकार बनाने का न्योता देता है। सरकार बनाने का न्योता देने का मतलब ये होता है कि इस पार्टी को कहा जाएगा, आम आदमी पार्टी को कहा जाएगा कि आप दूसरी पार्टी से बात कीजिए, क्या पता वो आपके सपोर्ट में आ जाए और आप दोनों का गठबंधन हो जाए और आप मिलकर क्या कर लो, सरकार बना लो, ऐसा कहा जाता है। समझ में आ रही है मेरी बात? ये होता है जैसे आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस पार्टी के साथ क्या कर लिया, गठबंधन कर लिया, और अब इन दोनों की पार्टी अगर सीट जोड़े तो एक की पहले तीस थी और एक की बीस थी या पचास। अब आप कहोगे छत्तीस का आंकड़ा जो था वो क्या हो गया, पार हो गया, तो यानी अब ये अपनी सरकार बना सकते हैं। लेकिन इनकी सरकार केवल तब तक काम करेगी जब तक इन्हें बहुमत होगा, यानी जब तक इनका गठबंधन सही रहेगा, जब तक एक दूसरे का विश्वास रहेगा, तब तक इनकी सरकारें चलेंगी। लेकिन जैसे ही इनका गठबंधन टूट जाएगा वैसे ही इनकी सरकार क्या होगी, गिर जाएगी। और ऐसा हमें, ये तो हमने एक उदाहरण छोटा सा एग्जाम्पल दिल्ली का लिया, ऐसे ही हमें कई बार एग्जाम्पल देखने को मिलता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया भी था।
लास्ट क्लास में 1989 से लेकर जो मई 2014 है, इस टाइम तक, मई 2014 तक इन 25 सालों में, इन 25 वर्षों में ऐसी कोई भी राजनीतिक पार्टी नहीं रही जिसे पूर्ण रूप से बहुमत मिला है। गठबंधन की ही सरकार बनी इन 25 सालों के अंदर। देखोगे यहाँ से सन 2000 में 11 साल, इधर के 14 साल, ठीक है, तो कितने हो गए लगभग पूरे 25 साल। इन 25 सालों में किसी को भी बहुमत नहीं मिला। आपने देखा 1989 में सरकार बनी जिसमें नरसिम्हा राव हमारे कौन थे, पीएम थे ना, 1991 तक रहे थे वो। और आप देखोगे ये जो कार्यकाल था ना, ये कार्यकाल पूरा हो भी नहीं पाया था, ये कार्यकाल जो है पूरा पूरा हो भी नहीं पाया था। तो इसमें आप देखोगे कि दो साल में ही सरकार गिर गई। तो सरकार जब भी गठबंधन की सरकार होती है तो उसमें हमें एक बात पता चलती है कि सरकार की गिरने की कभी भी आशंका होती है, सरकार कभी भी क्या हो सकती है, गिर सकती है, क्योंकि आपसी सहयोग जब तक बना रहता है, जब तक सरकारें चलती हैं, जैसे ही आपसी विश्वासघात खत्म हो, विश्वास खत्म होता है, वैसे ही सरकारें भी गिर जाती हैं। ऐसा हमने दिल्ली में भी देखा 2014 में क्या हुआ था, जब आम आदमी पार्टी पहली बार अपना इलेक्शन लड़ रही थी 2014 में, तो इसे 30 सीटों के लगभग मिली थी। मैं आपको बता दूँ, कांग्रेस पार्टी के साथ इसका गठबंधन हुआ और अरविंद केजरीवाल की जो उनचास दिन की सरकार बनी थी, आपको मैं बता दूँ, इस उनचास दिन में इसने इतना बढ़िया काम किया था कि इसको नायक, जो अनिल कपूर की फिल्म है, उस रूप में दिखाया गया। और उस उनचास दिन के काम की वजह से ही दोबारा जब इलेक्शन हुए तो उसमें केजरीवाल को पूरा बहुमत मिला, हर किसी ने उसको चुना। और 2019 में भी जब इलेक्शन हुआ तो उसमें भी सबने चुना। ठीक इसी प्रकार से हमने देखा कि गठबंधन का युग रहा, कब से कब तक गठबंधन का युग रहा, तो आप बोलोगे 1989 से लेकर मई 2014 तक। 2014 तक ही क्यों बोल रहे हो जी, 2014 के बाद क्या हुआ, तो 2014 के बाद जब इलेक्शन हुए तो उसमें बीज बीजेपी पार्टी मोदी को बहुमत मिल गया। फिर 2019 में इलेक्शन होते हैं पाँच साल बाद, फिर बीजेपी को बहुमत मिल गया। अब 2024 में होंगे, ठीक अगले साल, अभी 2023 चल रहा है, तो अगले साल जब इलेक्शन होंगे, अब देखते हैं किसी को बहुमत मिलता है नहीं मिलता है, गठबंधन की सरकार बनती है या क्या होता है, ये आगे हमें पता चलेगा। तो गठबंधन कहते किसको है, और आपको ये पता चल गया होगा गठबंधन के युग में हम कहाँ से कहाँ तक की बात करेंगे। तो आप कह रहे हो, आप बता रहे हो मुझे कि हम मई 2014 तक की बात करेंगे इस गठबंधन के युग में। आप देखोगे एक डायग्राम बहुत ही अच्छा दिखाया गया है। इस डायग्राम में ये जो बीच में आपको कठपुतली सी दिख रही है, ये कठपुतली सा दिख रहा है, ध्यान रखना है आप सभी को, ये प्रधानमंत्री है। और ये डायग्राम हमें ये शो करता है कि किस प्रकार से जब गठबंधन की सरकार होती है तो प्रधानमंत्री कठपुतली की तरह काम करता है।
जो भी सहयोग देते हैं पार्टी को कि भाई सरकार बनते हैं तो प्रधानमंत्री को उनके इशारों के हिसाब से काम करना पड़ता है। ये डायग्राम यही सिखा, दिखाता है हमको। यहाँ पर देखो डिटेल से बताया भी गया है, वीपी सिंह के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को वाम मोर्चा यहाँ प्रतीक के रूप में ज्योति बासु, एक ज्योति बासु है और भाजपा के प्रत्याशी लाल कृष्ण आडवाणी, ये लाल कृष्ण आडवाणी है और ये ज्योति बासु है और ये जो व्यक्ति है ये वीपी सिंह है, ठीक है। ये व्यक्ति जो है ये कौन है? वीपी सिंह है। और बोलोगे जी ये कौन है? तो ये आम लोग जो देख रहे हैं किस प्रकार से कि ये जो इन दोनों ने मिलकर प्रधानमंत्री को सपोर्ट किया है, इन दोनों की, एक तो बीजेपी की पार्टी और दूसरा आप सभी देख रहे हो वाम मोर्चे की पार्टी, ये दोनों के दोनों सपोर्ट कर रहे हैं और प्रधानमंत्री कठपुतली की तरह काम करता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बता दिया। तो ये चीज क्लियर होगी आप लोगों को। आपसे पेपर में यहाँ पर क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो वीपी सिंह की सरकार थी, वीपी सिंह की जो सरकार थी उसको किन दो पार्टियों ने सपोर्ट किया था? तो आप क्या बोलोगे? पहला वाम मोर्चे और दूसरा भाजपा। भाजपा को ही हम बीजेपी कहते हैं, आप सभी को याद रखना है, ठीक है भाई, समझ में आ गया। अब देखो गठबंधन के बारे में क्या बताएँ तो 1989 के चुनाव में कांग्रेस पार्टी की क्या हो गई? हार हो गई। कांग्रेस पार्टी की क्या हो गई? हार हो गई। इसका मतलब ये नहीं था कि दूसरी कोई भी पार्टी चुनाव में उसको कांग्रेस हारी तो इसका मतलब ये नहीं कि दूसरा कोई जीत गया, किसी को बहुमत नहीं मिला। इस लाइन का मतलब ये है कांग्रेस अब लोकसभा में सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन बहुमत ना होने के कारण उसने विपक्ष में फैसला किया बैठने का। देखो मैं आपको बताऊं, 1977 में आपने देखा था क्या हुआ था, 1980 तक, इस टाइम तक हमने देखा था तीन वर्षों के लिए, इन तीन ईयर में भी ऐसा हुआ था कि कांग्रेस पार्टी को बहुमत नहीं मिला और कांग्रेस पार्टी सरकार नहीं बना पाती, इंदिरा गांधी उस समय सरकार नहीं बना पाती। इन तीन सालों में जनता पार्टी ने, जनता पार्टी ने शासन किया। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये जो जनता पार्टी है 1980 में इसकी सरकार गिर जाती है और 1980 में जब इसकी सरकार गिरती है, ध्यान से सुनो मेरी बात, जब 1980 में जनता पार्टी की सरकार गिरती है तो 1980 में फिर चुनाव होते हैं और 1980 में जब चुनाव होता है तो दोबारा कांग्रेस पार्टी जीतती है। तो वैसे ही कांग्रेस पार्टी को लगा अरे हमसे पहले भी लोगों ने बहुत ट्राई किया है सरकार चलाने का, लेकिन सरकार चली नहीं। अब की बार में बहुमत नहीं मिला तो क्या हुआ, अगली बार हम विपक्ष, अभी, अभी हम विपक्ष में बैठेंगे, इनसे सरकार चलेगी नहीं, फिर जनता थक हार कर किसको चुनेगी, हमको ही चुनेगी। इसीलिए इस ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से भाई जो कांग्रेस पार्टी थी उसने कहां पर बैठने का फैसला लिया, विपक्ष में। पक्ष वो होता है जो सरकार बनाता है, विपक्ष वो सभी होते हैं जो सरकार नहीं बना पाते। जैसे उदाहरण देता हूं मैं आपको, दिल्ली में अभी आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो आप कहोगे पक्ष की कौन होगी, आम आदमी पार्टी, बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी या जितनी भी अलग-अलग पार्टियां बच गई वो सारी कौन सी पार्टी कहलाएगी, विपक्ष की पार्टी कहलाएगी। ठीक है भाई।
तो यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ की जनता जो है, जनता जनता दल और कुछ अन्य क्षेत्रीय पार्टियों ने मिलकर क्या किया, सरकार बनाया। देखो बताया गया है दो पार्टी, एक तो भाजपा बीजेपी और वाम मोर्चा, इन दोनों ने सपोर्ट किया और ये यहाँ पर क्या हुई थी, वीपी सिंह की सरकार बनी थी। ठीक है, आपसे पूछा भी जा सकता है कि ठीक जस्ट बाद जब राजीव गांधी राजीव गांधी की मृत्यु हुई तो अगले सरकार किसकी बनी, वीपी सिंह की सरकार बनी। अच्छा, वीपी सिंह की सरकार क्या कांग्रेस की सरकार थी? तो बोलोगे जी नहीं, कांग्रेस की सरकार नहीं थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी सरकार गिर गई थी, ठीक दो साल में, दो ईयर के अंदर ही इसकी सरकार क्या हो गई, गिर गई। जनरली एक सरकार कितने साल तक चलती है? तो आपको हो गए पाँच साल तक चलती है, पाँच साल तक। लेकिन दो साल में क्योंकि बहुमत नहीं था, आपस में सहयोग नहीं हो पाया, इसीलिए इनकी सरकार गिर गई। और जब इनकी सरकार गिर गई तो उन्नीस सौ इक्यानवे में दोबारा इलेक्शन हुए, और इसमें जब दोबारा इलेक्शन हुए तो इसमें फिर किसी को बहुमत नहीं मिला। अब कांग्रेस पार्टी को लगने लगा कि अब शायद हमारी स्थिति खराब हो चुकी है, अगर अब भी, भी हमने सरकार नहीं बनाई तो आने वाले टाइम में लोग बाग हमें चुनेंगे भी नहीं। सीधी सी बात है, लोग बाग ऐसे व्यक्ति को चुनेंगे जो सरकार बनाएँगे, वो सरकार बनाती ही नहीं तो उसको चुन के भी क्या फायदा, लोगों के दिमाग में ये मैसेज जा सकता था। इसीलिए फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हा राव के नेतृत्व में सरकार बनती है। ठीक है, समझ में आ गई यहाँ पर। देखो आगे बताया गया है कांग्रेस पार्टी का पतन। पतन का मतलब होता है अंत होना। पतन का मतलब क्या होता है? अंत होना। एक पतन होता है जिसका मतलब समुद्री बंदरगाह या एयरपोर्ट भी होता है। एयरपोर्ट जहां पर समुद्र के जहाज रुकते हैं उसे भी पतन बोलते हैं। और एक होता है एयरपोर्ट जहां पर आपके हवाई जहाज रुकते हैं, वो भी पतन ही होता है। लेकिन यहाँ पर इस पतन का मतलब क्या है? अंत होना, कमजोर पड़ना, टूटना। तो कांग्रेस की हार भारत के एक दलीय व्यवस्था के दबाव को खत्म करना। आपने देखा था पहला आम चुनाव, दूसरा आम चुनाव, तीसरा आम चुनाव, है ना, इसके बाद में चौथा आम चुनाव। इन सभी चुनावों में आपको कांग्रेस पार्टी की सरकार बनती हुई दिखी, इवन 1971 में भी। लेकिन 1977 में हमको क्या दिखा, कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं बनी, नहीं बनी तो नहीं बनी। 1980 में फिर बनी, उन्नीस सौ चौरासी में फिर बनी। तो आप देख रहे हो एक पार्टी ही पूरी तरीके से डोमिनेट कर रही थी। केवल तीन वर्ष ही तो ऐसा हुआ 1980 तक, 1977 से 1980 तक केवल तीन साल ही तो हमें ऐसे देखने को मिला जब कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं बनी, बाकी तो सब समय कांग्रेस पार्टी की ही सरकार बनी। तो यहाँ पर हमको क्या दिखा कि जो एक दल का दबदबा था वो क्या होने लगा, 1989 से समाप्त होने लगा। कांग्रेस पार्टी को जो पहले बहुमत मिलता था वो बहुमत इसको नहीं मिलता। अध्याय पांच में हमने पढ़ा था इस चीज के बारे में बिल्कुल डिटेल से, और मैं आपको लगातार पढ़ाते हुए भी आया हूँ। यहाँ पर इसके बाद में बताया गया है कि 1960 के दशक में अंतिम सालों में कांग्रेस का एक क्षेत्रीय राज्य को चुनौती मिली। एक क्षेत्रीय राज्य का मतलब है कि भाई कांग्रेस पार्टी पहले एक तरफा चुनाव जीतती थी, अब कांग्रेस पार्टी एक तरफा चुनाव नहीं जीत रही, कोई दूसरी पार्टी आसपास नहीं भटकी, कोई दूसरी पार्टी आसपास नहीं भटकी, कोई दूसरी पार्टी इस टाइम पे भी आसपास नहीं भटकी। इस टाइम पे राज्य विधानसभा में हारी ज़रूर, लेकिन केंद्र सरकार कांग्रेस पार्टी की बनी, केंद्र सरकार कांग्रेस पार्टी की बनी। इस टाइम नहीं बनी, इस टाइम केंद्र में कांग्रेस पार्टी थी, इस टाइम भी केंद्र में कांग्रेस पार्टी थी। आपने देखा कि 1960 के दशक में कांग्रेस पार्टी का प्रभुत्व कम हुआ, लेकिन इंदिरा गांधी के नेतृत्व में दोबारा इंदिरा गांधी सत्ता में आ जाती है, ये आपने पढ़ा था। लेकिन जैसे ही 1990 का दशक आएगा 1989 की बात आएगी, कांग्रेस पार्टी को चुनौती मिलेगी और हम देखते हैं कि कांग्रेस की सरकार नहीं बनी तो ऐसी कोई दूसरी सरकार थी भी नहीं जिसे बहुमत मिल रहा हो। तो इस तरीके से हम यहाँ पर कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी का धीरे धीरे पतन होने लगा। लेकिन अब आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि कांग्रेस पार्टी का पतन आखिर क्यों हो रहा है, भैया क्यों कांग्रेस पार्टी को सीटें नहीं मिल रही? जब इतनी ज्यादा सीटें मिल रही थी तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि भाई सबसे बड़ा रीजन अगर हम बात करें कांग्रेस पार्टी को क्यों नहीं मिल रही थी, तो यहाँ पर आपका रीजन आएगा क्षेत्रीय दलों का उदय, यानी जो रीजनल पार्टीज थी से हर क्षेत्र, जैसे दिल्ली में अब कौन चुनाव जीतता है, आप बोलोगे आम आदमी पार्टी, तमिलनाडु में कौन जीतता है, डीएमके, महाराष्ट्र में कौन जीतता है, शिवसेना, अब बिहार में कौन जीतता है, आप बोलोगे या तो आरजेडी या फिर जेडीयू, ठीक है। आपसे पूछूँगा उत्तर प्रदेश में कौन जीतता है, आप बोलोगे या तो लालू यादव की सरकार बनती थी जी, या फिर मायावती की सरकार बनती थी। लालू यादव नहीं, सॉरी, यादव ही फैमिली है, अखिलेश कुमार यादव, अखिलेश कुमार यादव, तो यादव फैमिली की पार्टी है वहां पर। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हर राज्य में कुछ क्षेत्रीय दल का उदय हो गया, कुछ क्षेत्रीय पार्टी जो वही जीतती है वहां से। अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करते हैं, पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल में टीएमसी है, तृणमूल कांग्रेस, ममता बनर्जी की पार्टी, यही जीतती है चुनाव। तो अब क्यों हार रही है, आपको मैं बता दूं कि भाई अब बहुमत क्यों नहीं मिल पाता किसी पार्टी को, तो उसका रीजन ये है कि क्षेत्रीय दलों का उदय हो गया, हर क्षेत्र में कुछ राजनीतिक पार्टी उधर उभर गई है। पंजाब में कौन उभर गई है, अकाली दल, आपने पढ़ा था। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि कुछ ही पार्टियों ने कुछ क्षेत्रों में अपना दबदबा मचा लिखा है, जब भी चुनाव होते हैं तो वही जीतती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि हमारे देश में अनेक पार्टियां चुनाव लड़ती आई हैं और धीरे-धीरे हमने ये भी देखा कि पार्टियों की संख्या बढ़ने से जो बड़ी-बड़ी पार्टी है उसे कमजोर हुई है। क्योंकि आपने एक चीज ये भी देखा कि बहुत सारे हमारे देश में ऐसी राजनीतिक पार्टी भी बनी है जिसमें पहले बड़े नेता कांग्रेस पार्टी में थे, लेकिन उन्होंने उस पार्टी को छोड़कर फिर दूसरी नई अपनी पार्टी बना ली, फिर दूसरी पार्टी बना ली। तो इस वजह से भी लोगों के जो वोट पहले कांग्रेस पार्टी, क्योंकि कुछ ही पार्टी पे भरोसा था, अब लोगों का वोटिंग जो परसेंटेज है वो बट गया। पहले सब कांग्रेस को ही वोट देते थे, अब बहुत सारी पार्टियां बन गई, इस वजह से लोगों का जो परसेंटेज है वोटिंग का क्या हो गया है, घट गया है। तो यहाँ पर आप देखोगे 1989 के बाद में एक नई बात देखने को आई कि अब कोई पार्टी इस तरह उभरी नहीं, कि अधिकांश वोट उसको मिले, यानी वोट जो था बट जाता था। इस वजह से किसी को भी, किसी एक पार्टी को हम देखते हैं 1989 के बाद से लोकसभा के चुनाव में कभी भी 2014 तक पूर्ण बहुमत नहीं मिला। लेकिन 2014 में हमने देखा बीजेपी जो है, बीजेपी बीजेपी को बहुमत मिलता है और बीजेपी ने अपना चुनावी एजेंडा बना, अलग ही बना रखा है, एनडीए। ये चुनावी गठबंधन है। क्या है ये? आपको मैं बता दूं, कांग्रेस पार्टी का चुनावी गठबंधन भी बताऊंगा मैं आपको और एक बीजेपी का भी बताऊंगा। कांग्रेस का है यूपीए और बीजेपी का है एनडीए, नेशनल डेमोक्रेटिक alliance, है ना। भाजपा, इसे राजक बोलते हैं, राजक। हम इसके बारे में इसी चैप्टर में आगे पढ़ेंगे क्योंकि ये नए सिलेबस में आपके जुड़ा हुआ है, तो इसको हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, मई 2014 में और मई 2019 में दोनों में जब लोकसभा के चुनाव हुए तो किस दल को बहुमत मिला, बीजेपी को या भाजपा को। आप कह सकते हो कि इसने थोड़ी सी हिंदूवादी राजनीति करी जिसकी वजह से हिंदुओं का सपोर्ट आया, चाहे वो राम मंदिर बनवाने की बात हो, चाहे जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने की बात हो, तीन तलाक के मुद्दे की बात हो। तो ये कुछ मुद्दे ऐसे रहे हैं जिनको देखकर लोग काफ़ी इनसे प्रभावित भी हुए हैं। बाकी सबकी अपनी अपनी इच्छा है, हम कुछ नहीं कह सकते कौन किसको चुनता है। अब यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है जो आपको खुद करना है, आपको अपने मम्मी पापा से पता करना है 1990 के दशक में क्या-क्या राजनीतिक घटनाएं घटी हैं। शायद आपके मम्मी पापा उस टाइम के तो होंगे ही और वो शायद आपको कुछ बताएंगे भी, और आपको ये एक्टिविटी या तो आप ये खुद करोगे या फिर आप इंटरनेट पे खुद कुछ पेज ढूंढने की कोशिश करना और उन पेजेस में आप खबर पढ़ने की कोशिश करना भाई उस समय की राजनीति में क्या चीज़ें चल रही थी। अब गठबंधन की राजनीति, गठबंधन क्या होता है? तो आप बोलोगे जब चुनाव में किसी भी एक विशेष पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो सरकार बनाने के लिए कई राजनीतिक पार्टी आपस में सहयोग करती है, आपस में गठबंधन करती है और फिर एक बहुमत का आंकड़ा छूती है, उसे ही हम गठबंधन कहते हैं। जब तक आपस में विश्वास भरोसा बना रहता है, गठबंधन बना रहता है, सरकार चलती रहती है। जैसे ही विश्वास और गठबंधन खत्म होता है, विश्वास और भरोसा खत्म होता है एक दूसरे से, वैसे गठबंधन टूट जाता है, सरकारें गिर जाती हैं। तो भाई 1990 के दशक में कुछ ताकतवर पार्टी आंदोलन के रूप में उभरी। जैसे बहुत सारे राजनीतिक पार्टी ने अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, मैंने बताया था आप लोगों की क्लास में ओबीसी, इसे बोलते हैं अदर बैकवर्ड कास्ट, है ना, अन्य पिछड़ा वर्ग हिंदी में बोला जाता है, अन्य पिछड़ा वर्ग। ये राजनीति है, ये राजनीति, अब इसकी राजनीति तेज हो गई क्योंकि अधिकतर राजनीतिक पार्टियों को लगने लगा था कि ओबीसी का तो डेवलपमेंट नहीं हो रहा और ओबीसी का अगर हम चुनावी एजेंडा बना लें तो शायद हमें इसका फायदा देखने को मिल सकता है। तो हम क्या देखते हैं, उन्नीस सौ छियानवे में बनी संयुक्त मोर्चे की सरकार ने इस पार्टी में काफी महत्वपूर्ण किरदार निभाया। संयुक्त मोर्चे की 1989 की सरकार भी रही।
देखो, सरकार कब कब बनी? 1989 में बनी, फिर इसके बाद 1991 में बनी, फिर 1991 के बाद में 1996 में बनी सरकार। इस टाइम पे किसकी सरकार बनी? तो ध्यान रखना है आपको, संयुक्त मोर्चे की, संयुक्त मोर्चे की, ठीक है, संयुक्त मोर्चे की सरकार बनी थी इस टाइम पे। फिर इसके बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे के टाइम पे किसकी सरकार बनी इस टाइम पे? आप बोलोगे यहाँ पर कांग्रेस का गठबंधन रहा था, कांग्रेस की सरकार। लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में फिर किसकी सरकार बनी? उन्नीस सौ छियानवे में तो बोलोगे उन्नीस सौ छियानवे में फिर संयुक्त मोर्चे की सरकार बनी, जिसमें जनता दल और कई राजनीतिक पार्टी शामिल थी, जिसमें जनता दल और कई राजनीतिक पार्टी क्या थी? शामिल थी। भाजपा ने समर्थन सरकार को नहीं दिया। अब की बार वो सर, पहले भाजपा इस टाइम से इस टाइम पे जो सरकार बनी 1989 से 1991 तक, इसमें एक तो वाम और दूसरा भाजपा, ये दोनों साथ थे। लेकिन अगली जो सरकार बनी उस सरकार के अंदर कांग्रेस पार्टी का सपोर्ट था, लेकिन उसके अगली जो सरकार बनी वाम मोर्चे की, उसमें भाजपा नहीं थी, उसमें वाम मोर्चा और कांग्रेस थी। आप सभी को याद रखना है ये बात। अब भाई 1996 में जो चुनाव हुए, 1996 में जो चुनाव हुए, ये पार्टी मुख्य पार्टी के रूप में उभरी और इस नाते भाजपा की सरकार को न्योता बना। अब देखो 1996 में क्या हो गया, इनका आपस में कांग्रेस के साथ में जो गठबंधन था वो हो नहीं पाया। फिर इस वजह से दूसरे नंबर पे कोई बड़ी पार्टी अगर बची हमारे पास में तो वो बीजेपी यानी भाजपा बची और इसलिए भाजपा को सरकार बनाने का न्योता मिला। बहुत सारे राजनीतिक दल थे जो भाजपा के खिलाफ थे और भाजपा की सरकार लोकसभा में बहुमत नहीं हासिल कर सकी। आखिरकार भाजपा एक राजनीतिक गठबंधन बनाती है। देखो क्या लिखा है, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, इसे नेशनल डेमोक्रेटिक alliance एनडीए और राजग बोलते हैं। पेपर में आता है, अब से राजग लिखा आएगा। रा, रा का मतलब राष्ट्रीय, जा का मतलब जनतांत्रिक, गा का मतलब गठबंधन, ठीक है। राजग का मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक alliance, ठीक है भाई, समझ में आ गया ये भी। किसी बच्चन को कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई परेशानी। अब देखो, अब आपको एक और चुनाव का एक बढ़िया तस्वीर आपको दिखेगी, मैं आपको जूम आउट करके दिखाता हूँ। देखो 1971 की तस्वीर कि कांग्रेस पार्टी या इंदिरा गांधी आपको दिखाई गई है, कितनी ज्यादा ताकतवर, एक अकेली पार्टी को पूरा बहुमत मिलता था, पूरा विपक्ष जोर लगाता था, तब भी, भी इसके आगे कुछ नहीं बिगाड़ पाता था। अब यहाँ पर दिखाया गया है ये तस्वीर 99 की कि भाई पूरा विपक्ष मिलकर कितना ताकतवर हो गया है और जो कांग्रेस पार्टी इसके सामने कितना कमजोर हो गई है। अब कांग्रेस पार्टी कोशिश कर रही है इस विपक्ष को गिराने की। तो यहाँ पर देखो दिखाया भी गया, यहाँ पर लिखा भी हुआ है डायग्राम के अंदर कुछ बहुत अच्छा। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है 1999 के वक्त वक्त की बात है, ज्यादा दिन नहीं हुए, बस चंद सालों पहले ही एक ऐसा वक्त था जब राजनीतिक जीवन की शुरुआत कांग्रेस से होती थी, यानी कांग्रेस पार्टी का राजनीति में बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। लेकिन अब क्या है, कांग्रेस पार्टी का जो प्रभुत्व जो था वो प्रभुत्व क्या हो गया है, समाप्त हो गया है। अब उसकी जगह विपक्ष के जितने दल हैं वो सब मिलकर गठबंधन करके कांग्रेस पार्टी को सत्ता से बाहर करने की कोशिश करती है।
इसके बाद में देखो बताया गया है, इस तरह 1989 के चुनाव के बाद में भारत में गठबंधन की राजनीति का एक लंबे दौर की शुरुआत हुई। आपसे कोई पूछेगा गठबंधन के दौर की शुरुआत कब हुई, तो आप बोलोगे 1989, और अंत कब हुआ तो आप बोलोगे मई 2014। देखो इसमें क्या लिखा है, इस 25 सालों में, कितने सालों में, 25 सालों में 11 सरकारें बनी। यानी आप कहोगे भैया इसमें कई सरकार तो ऐसी थी जो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई, क्योंकि एक पार्टी अगर एक सरकार कार्यकाल पूरा करती, एक सरकार पांच साल तक चलती, तो 55 साल का शासन था ये। लेकिन 11 बार सरकार बनी गिरी केवल 25 सालों में। तो आप कहोगे जी कई बार सरकार बनी भी होगी और कई बार सरकार गिरी भी होगी। अब यहाँ पर बताया गया है जैसे कि यहाँ पर बताया गया है जैसे कि अल्पमत की सरकार बनी और जो कि सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई, इस वजह से क्या हो जाती है, सरकार गिर जाती है। एग्जाम्पल दिया भी हुआ है कब से कब तक किसकी सरकार थी, जैसे 1989 के बीच में इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, संयुक्त मोर्चे राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार थी। फिर 1996 और 1997 में संयुक्त मोर्चे की सरकार है। देखो राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार और संयुक्त मोर्चे की सरकार, तो दोनों अलग अलग बात है। फिर 1998 1999 में राजग की रही, राजग की सरकार का मतलब है बीजेपी की सरकार, ठीक है। और 2004 से 2009 के बीच में जो है संप्रग, संप्रग मतलब समझ रहे हो आप, संप्रग, संप्रग मतलब यूपीए, इसके बारे में मैं आगे चर्चा करूंगा, मैं आपको डिटेल से बताऊंगा राजग के बारे में, राजग के बारे में और संपर्क के बारे में, इन दोनों के बारे में मैं आपको डिटेल से आगे बताऊंगा। तो अभी चर्चा करके कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये हमारे नए सिलेबस में है ही, तो हमको पढ़ना ही पढ़ना है। तो यहाँ पर क्योंकि डिटेल से हम नहीं पढ़ेंगे, हमको बस ये बताया गया है कि किस टाइम किसकी सरकार थी, तो ये आपको याद रखना है। तो भाई 2014 में क्या हो गया, प्रकृति बदल गया, प्रवृत्ति बदल गया। क्या प्रवृत्ति बदल गया? तो आप बोलोगे 2014 में मोदी को या बीजेपी को क्या मिला, बहुमत मिला, जिस वजह से जो गठबंधन का सूखा था अब उसमें हरी भरी बारिश हो गई। आप कहोगे जो गठबंधन था वो गठबंधन क्या हो गया, समाप्त हो गया, अब गठबंधन का दौर खत्म हो गया। जैसे यहाँ पर बताया गया है, आइए जो हमने सीखा है उसके बारे में कुछ कोशिश करते हैं। देखो नीचे बताया गया है। अब ये प्रधानमंत्री की तस्वीर भी आपको बताई गई है, ये आपको इंपॉर्टेंट है। देखो केंद्र सरकार में कौन कौन रहा, देखो इस टाइम पे वीपी सिंह ये रहे, आपकी सरकार बनी। फिर इस टाइम पे कौन पीएम बने, चंद्रशेखर बने। इस टाइम पे कौन पीएम बने, ये आपको याद रखना है। यहाँ से लास्ट ईयर क्वेश्चन बना है आपके बोर्ड के पेपर में, टाइम दे दिया इस सन पे कौन प्रधानमंत्री था बताइए, तो आपको ये याद रखना है। इस टाइम पे कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी। इस टाइम पे कौन थे, एच डी देवगौड़ा। इसके बाद में इंद्र कुमार गुजराल इस टाइम पे रहे। तो वो कितने कम कम समय के लिए पीएम कौन कौन बन रहा है। इसके बाद में फिर अटल बिहारी वाजपेयी आए, इसके बाद में फिर डॉक्टर मनमोहन सिंह 2014 तक रहे, 10 सालों तक, यानी दो बार लगातार मनमोहन सिंह।
और इसके बाद में हमारे प्यारे भाई और बहनों, नरेंद्र मोदी जी, ठीक है? तो यहाँ पर आपने ये भी देखा। अब यहाँ पर यहाँ पर देखो, आपने दूसरे लेसनों में पढ़ा है कि कांग्रेस जो थी खुद ही एक गठबंधन नुमा था। दूसरा लेसन जब आपने पढ़ा था, आपको मैंने पढ़ाया था कि कांग्रेस एक सामाजिक और विचारात्मक गठबंधन थी, यानी कांग्रेस पार्टी के अंदर अलग अलग जाति अलग अलग धर्म अलग अलग कास्ट, देश की अलग अलग राज्यों में फैली हुई पार्टी थी और आप कहोगे देश की सबसे पुरानी पार्टी थी। ये देश के समाज के हर वर्ग के हित में काम करती थी, इसीलिए इसे कांग्रेस प्रणाली कहा गया है। इसीलिए इसे क्या कहा गया? कांग्रेस प्रणाली कहा गया। अध्याय पाँच में भी हमने पढ़ा है 1960 के दशक में किस प्रकार कांग्रेस पार्टी ने अपना वर्चस्व बनाया, किस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने अपना क्या बनाया, वर्चस्व बनाया। और उन्नीस के बाद के सालों में हमने देखा कि कई क्षेत्रीय दल उभरे, यानी कई सारी राजनीतिक पार्टी उभरी और इन राजनीतिक पार्टियों ने धीरे धीरे अपना क्या कर लिया, वर्चस्व स्थापित कर लिया और वर्चस्व स्थापित करने के साथ ही इनका डोमिनेशन हो गया और केंद्र की प्रवृत्ति घट गई। ये जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है ये हम अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है भाई।